प्रिय भक्तों, जय श्री राम। अब हम आपको सुनाने जा रहे हैं गीता प्रेस गोरखपुर कल्याण से सच्ची कथाएँ। आज कथा का शीर्षक है कृपानुभूति अंग से संकट मोचन नाम तिहारो। ये किसी के ऊपर गुजरा है जो कल्याण पत्रिका में लिख के भेजा गया है और उसको प्रकाशित किया गया है। भक्तों, ये संकट निवारणार्थ सबके लिए उपाय हैं, सबके काम आते हैं, तो इसलिए सबको भेजें ताकि सभी लोग संकट मोचन हनुमाष्टक का लाभ उठा सकें। कुछ दिन पहले की बात है, मेरा पुत्र किसी कारण नाराज होकर घर छोड़कर चला गया। उसे कई दिन तक खोजा गया कर, परंतु कहीं पता न चला। बहुत दिन हो गए थे। तब मैंने दुखी होकर मैंने पवन पुत्र हनुमान जी की शरण ग्रहण करके संकट मोचन हनुमानाष्टक का इक्यावन बार पाठ करने का निश्चय किया। प्रातःकाल स्नान करके मैंने संकट मोचन हनुमानाष्टक का पाठ प्रारंभ कर दिया। अभी इकतीस पाठ ही हुए थे कि अचानक मेरा पुत्र घर लौट आया। सभी आश्चर्य से देखते रह गए, क्योंकि सबको पता था कि मैं इक्यावन बार संकट मोचन हनुमाष्टक का पाठ यानी बैठ रही हूँ करने के लिए, और जो पुत्र मेरा इतने दिन से नहीं आया उसी समय क्यों आया जब मैं संकट मोचन हनुमाष्टक का पाठ कर रही थी। तो ये सब लोग मेरे परिवार वाले, घर वाले हनुमान जी की इष्ट देवता की असीम अनुकंपा देखकर मैं सबकी आंखों में आंसू आ गए और मैं सोचने लगी कि सच्चे हृदय की पुकार परमात्मा तक अवश्य पहुंचती है। यदि अटूट निष्ठा और अथाह प्रेम श्रद्धा है तो प्रभु एक क्षण भी अपने भक्तों की पीड़ा को सहन नहीं कर पाते हैं। भक्तों, ये हनुमानाष्टक संकट मोचन हनुमानाष्टक का बहुत महत्व है। ये सारे वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें ताकि सभी की सच्ची भक्ति आए और सभी के दुख दूर हों। ये सभी कष्टों के निवारण के लिए जो भी आपके जीवन में दुख दर्द कष्ट हों तो हनुमान जी से प्रार्थना करें और संकट मोचन हनुमाष्टक का पाठ करें तो हनुमान जी आपके सारे दुखों को दूर करेंगे। बोलिए जय श्री राम।